दोस्तों इस वीडियो में हम बॉडी बिलिंग और फिटनेस इंडस्ट्री से जुड़ी कुछ अपडेट्स की बात करेंगे फरस्ट अपडेट है फ्रॉम बॉडी बिल्लर वेजली वैजर्स वेजली ने रिसेंटली शेयर की है कि वो अपने फिजीक को इंप्रूव करने पर फोकस कर रहे हैं अरनॉल्ड क्लासिक 2024 जीतने के बाद Arnold Classic Ohio 2024 और Arnold Classic UK की विक्टरीज के बाद Wesley अपने बॉड़ी के वीकर पार्ट्स को और अच्छा करना चाते हैं स्ट्रॉंग पार्ट्स लाइक चेस्ट और शॉल्डर्स पर साइमल्टेनेसली काम करके वेजली ने रिसेंटली एक पुछ डे वरकोट रुटीन को शेयर किया है अपने फैंस के साथ नेक्स्ट अपडेट है ली लेबरेडा की तरफ से लेबरेडा ने शेयर किया गेम चेंजिंग टिप्स को टु बिल्ड मसल्स इवन आफ्टर दा एज और फिफ्टी 64 एर्ज ओल ली लेबरेडा की लॉंगिविटी इंस्पाइरिंग है डिकेट से ही ली लेबरेडा काफी अच्छे लाइफस्टाइल को फॉलो कर रहे हैं अच्छी डाइट को कंजियूम करते हैं और रिस्स्टन्स ट्रेनिग भी करते हैं जो essential role play करते हैं, muscle tissues को preserve करने में. Labreda ने बताया कि आपको resistance training करनी चाहिए, means weight lift करने चाहिए, weight training muscle volume और density को increase करती है. Age के साथ आपके muscle loss होने लगता है, और age related muscle loss को sarcopenia कहते हैं, बट इस muscle loss को रोका जा सकता है अच्छी training की जाए अगर, और diet भी follow की जाए. Intensive tissue है, जितना जादा आप muscle carry करेंगे, उतना जादा fat burn होगा in rest, यह आपके metabolism को higher रखेगा, body fat levels को कम करेगा, और आपको healthier और leaner रखेगा. Labreda ने शेयर किया कि age के साथ person को doctor से regular check-up करवाते रहना चाहिए, अपनी eating habits को अच्छा करना चाहिए, अच्छी diet लेनी चाहिए, चाहें तो multi-vitamin और fish oil को भी daily basis पे consume कर सकते हैं, doctor से consult करके, testosterone levels को regular basis पे check कर सकते हैं, अगर lower हो, तो कुछ natural waste से test levels को भी increase करके रख सकते हैं. So guys, यह थी कुछ body building and fitness industry से कुछ updates, information useful लगी, तो video को like and share ज़रूर करें, and subscribe our YouTube channel for more related videos.